सुप्रभात। प्रिय विद्यार्थियों, कक्षा तीन, हिंदी विषय में आप सभी का स्वागत है। बेटा, हमने हमारी पाठ्य पुस्तक मेधा का पाठ दो, आम का मौसम कहानी, इसका भाग एक पढ़ लिया था और उसको समझ भी लिया था। आज 26 अप्रैल को अपन इसका भाग दो पढ़ेंगे और समझेंगे। भाग एक में हमने पढ़ा बेटा, एक गाँव में किसान रहता था, वह बहुत ही सच्चा और नेक इंसान था और उस किसान के चार बेटे थे और किसान का परिवार बहुत ही प्यार से मिलजुल कर रहता था, लड़ाई झगड़े नहीं करते थे वो लोग। और किसान के बेटे जब बड़े हो गए तो उन्होंने अपने पिताजी से कहा, पिताजी अब आप आराम करें और सारा कारोबार हमें संभला दें, आपका काम अब हम संभालेंगे। फिर किसान ने क्या किया? किसान ने सभी काम अपने बेटों को सौंप दिया। सब गाँव वाले किसान को दादाजी कहकर पुकारते थे और दादाजी क्या करते थे, आम के मौसम में यहाँ वहाँ गिरी हुई आम की गुठलियों को उठाकर गाँव के बाहर ज़मीन में गाड़ देते थे। और यह देख करके उनके बेटों को बहुत गुस्सा आता था। वे कहते थे, हमारे बूढ़े पिता को क्या हो गया है, लोग आम की गुठलियाँ जूठी करके फेंकते हैं, उसे हमारे पिताजी उठा लेते हैं। उन्हें बहुत गुस्सा आता था, है ना। इतनी चीज अपन ने भाग एक में पढ़ी थी बेटा। अब अपन इस देखिए आगे क्या होता है भाग दो में, वो अब पढ़ेंगे। कुछ लोग भी दादाजी को ऐसा करते देखकर हँसते और कहते। बच्चे तो हँसते ही थे, लेकिन कुछ बड़े लोग भी दादाजी को ऐसा करते हुए देखते तो हँसते थे। बूढ़े की अक्ल सठिया गई है। सठिया गई माने खत्म हो गई। और जब देखो तब बूढ़ा इकट्ठा कूड़ा इकट्ठा किया करता है, लेकिन कोई भी कहे इससे उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क माने कोई भी अंतर नहीं पड़ता है, वो तो अपने काम में लगे रहते हैं। आम का मौसम बीत गया, तब बेटों ने चैन की सांस ली। चलो अब तो ये काम नहीं करेंगे पिताजी, है ना। उन्होंने सोचा जब गुठलियाँ ही नहीं मिलेंगी तो पिताजी क्या करेंगे। लेकिन यह क्या, वे कहाँ रुकने वाले थे? तो वे तो यहाँ वहाँ चक्कर लगाते रहते। कौन? दादाजी, है ना, किसान जो था। जहाँ जहाँ उन्होंने गुठलियाँ गाड़ी थी, कभी घर से कुछ कूड़ा करकट ले जाकर वहाँ डाल आते, कभी पानी ले जाकर डालते। सब लोग यही कहते, दादाजी सचमुच पागल हो गए हैं। वो कूड़ा करकट डालते, बेटा कूड़ा कूड़ा करकट सब इकट्ठा करते तो उससे क्या बनती है? खाद बनती है, उससे पौधा पनपता है, है ना।
अब सब लोग कहते हैं तो पागल हो गए। अब आम का अगला मौसम आया। दादाजी पुनः पूरे उत्साह से, उत्साह मैंने हौसले के साथ, जोश के साथ अपने काम में जुट गए। बेटों का पारा चढ़ गया, पारा चढ़ गया मैंने गुस्सा आ गया, उनको बहुत गुस्सा आ गया। गाँव वालों ने मज़ाक उड़ाया, लेकिन उनके कान पर जूं तक न रहेंगी। तो बच्चों, उनके बेटों को तो बहुत गुस्सा आया कि पिताजी ऐसा काम क्यों करते हैं, और गाँव वालों ने भी मज़ाक उड़ाया। लेकिन जो दादाजी थे, उनके कान पर जूं तक न रहेंगी मतलब कोई भी असर नहीं पड़ा। एक मुहावरा है ये जूं जूं तक न रहेंगना। तो उनके कान, उनके ऊपर कोई भी उस बात का प्रभाव नहीं पड़ा कि कोई क्या बोल रहा है, उनको तो अपना काम करना मतलब करना। मौसम बीतते बीतते एक दिन दादाजी अचानक बीमार पड़े और दो चार दिनों में ही चल बसे। चल बसे माने उनकी डेथ हो गई, उनकी मृत्यु हो गई। समय के साथ सभी लोग दादाजी को धीरे धीरे भूलने लगे। परंतु कुछ साल बाद लोगों ने देखा कि वे उनकी भलाई के लिए ऐसा काम कर गए थे जिसके बारे में लोग कभी सोच भी नहीं सकते थे। गाँव के चारों ओर आम के पेड़ लहलहा रहे थे। क्यों लहलहा रहे थे बेटा? दादाजी ने जो गाँव के बाहर गुठलियाँ गाड़ी थी ना, उनके पेड़ बन चुके थे। लोग जिसे दादाजी की सनक समझ रहे थे, सनक मैंने पागलपन है ना, दादाजी को पागल कहकर बोलते थे कि ये तो पागल है, इधर उधर से कचरा उठाते हैं, गुठलियाँ ले जाते हैं यहाँ से उठा के जूठी। जो सन, सनक समझ रहे थे वह वास्तव में उनकी सूझबूझ थी। सूझबूझ मैंने समझदारी, वो दादाजी की समझदारी थी। आम के मौसम में जब पेड़ों पर फल लगते तो गाँव वाले दादाजी को ज़रूर याद करते थे। दादाजी की तरह हमें भी जीवन में अच्छे अच्छे कार्य करने चाहिए। दूसरों की भलाई करने से हमें बहुत खुशी मिलती है, काफ़ी खुशी मिलती है। तो यह चीज़ हमें भी सीखनी चाहिए बेटा। देखिए, दादाजी तो चले गए तो आम के फल तो आम के पेड़ के फल तो उन्होंने खाए नहीं, लेकिन गाँव वालों ने सबने खाए तो उनको बड़ी खुशी होती थी वो देख करके। अगर हम दूसरों के लिए कुछ काम कर सकते हैं तो वो बहुत, वो चीज़ हमारे लिए बहुत खुशी वाली होती है है ना? तो ये कहानी हमारी पूरी हो गई बेटा। अब इस भाग दो की पुनरावृत्ति अपन कुछ प्रश्नों के द्वारा कर लेते हैं। क्या सबके हंसने पर दादाजी पर कुछ फ़र्क पड़ता था? नहीं, दादाजी पर सबके हंसने का कुछ फ़र्क नहीं पड़ता था। किसान के बेटों ने चैन की सांस कब ली? किसान के बेटों ने चैन की सांस तब ली जब आम का मौसम बीत गया। उनको लगा अब तो कम से कम गुठलियाँ नहीं बीनेंगे पिताजी। दादाजी कहाँ कहाँ चक्कर लगाते थे? दादाजी वहाँ चक्कर लगाते थे जहाँ उन्होंने गुठलियाँ गाड़ी थीं। आम का अगला मौसम आने पर बेटों का पारा क्यों चढ़ गया? क्यों? क्योंकि वे वापस वही काम करने लगे थे जो पिछले साल करते थे, गुठलियाँ बीनते थे गाँव से और बाहर जाकर के गाड़ देते थे। दादाजी की मृत्यु के कुछ साल बाद लोगों ने क्या देखा? दादाजी की मृत्यु के कुछ साल बाद लोगों ने देखा कि गाँव के चारों ओर आम के पेड़ लहलहा रहे थे। पेड़ों पर फल लगते तो लोग गाँव वाले क्या कहते थे? वो कहते थे कि दादाजी ने देखो कितना अच्छा काम किया, दादाजी को वो ज़रूर याद करते थे, है ना? और इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है? इस कहानी से हमें यही सीख मिलती है कि दूसरों की भलाई करने से ही हम सबको खुशी मिलती है। इसलिए कहा गया है ना बेटा, परोपकार सरिस नहीं धर्मा, दूसरों का भला करने के सिवाय दूसरा कोई अच्छा धर्म नहीं है। हमें ज़रूर दूसरों का भला करते रहना चाहिए। तो आज की कक्षा बेटा हमारी यही समाप्त हो गई है। आपका गृह कार्य है कि इस कहानी को आप बहुत अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, उंगली लगाकर दो बार पढ़ना है और इसको समझना है। और इस भाग दो से अपने खुद के तीन या चार प्रश्न बना के उनके उत्तर आपको रफ कॉपी में लिखने हैं। धन्यवाद।